नमस्कार, मैं स्वागत करता हूँ आप सबों का आज के अगले वीडियो में। हमारे एक प्रिय मित्र हैं जिन्होंने फेडरल स्ट्रक्चर में भारतीय राज्य के जो पावर्स शेयर्ड हैं, अर्थात केंद्र सरकार और राज्य सरकार में जो शक्ति का विभाजन है, इस विषय में अगला वीडियो बनाने की एक गुजारिश हुई है। मैं आशा करता हूँ कि कम से कम समय में आप सबों को इसकी जानकारी देने की कोशिश सफलतापूर्वक कर पाऊँगा। तो आज का विषय है संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची, union list, state list and concurrent list. संविधान की ७वीं अनुसूची में शक्तियों का बंटवारा किया गया है। तो आज मैं कोशिश करूँगा कि आप सब स्वस्थ हैं और अपनी बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। हमारे किसी आदरणीय नेताजी ने कहा कि ऑक्सीजन डेथ का कारण नहीं है। No death due to oxygen. This is one of the statement given by union और centre in parliament maybe 2-3 days ago. So we are going to discuss about the difference and, uh, I would say the sharing of powers between, uh, center and, uh, state. ये जानना बहुत आवश्यक है कि राज्य और केंद्र के बीच की शक्तियों का विभाजन किस, किस प्रकार हुआ है और कैसे केंद्र सरकार राज्यों पर आश्रित है और राज्य सरकार केंद्र, केंद्र पर आश्रित है और कैसे भारत के संविधान का ढांचा केंद्र और राज्य के बीच परस्पर, परस्पर तालमेल पर पूरी तरह से आश्रित है। आज का वीडियो शुरू करने जा रहा हूं जो राज्य सूची और केंद्र सूची पर आधारित है। तो आप प्रयास करें कि इसके विषय में ज्यादा से ज्यादा जानकारियाँ आप उपलब्ध करें। जैसा कि मैंने कहा कि संविधान में ७वीं अनुसूची में शक्तियों का बंटवारा किया गया है। आप आर्टिकल 245 और आर्टिकल 246 पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आर्टिकल 254 में कुछ विशेषाधिकार प्राप्त हैं जो कि आर्टिकल 2 और 3 में राज्य बनाने के विशेषाधिकार में भी निहित हैं केंद्र को। Doctrine of pitch and substance and doctrine of, doctrine of colourable legislation, ये एक विषय है जिस पर एक अलग वीडियो बनना चाहिए। बात करते हैं <clears throat> संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची की। केंद्र और राज्यों के बीच बहुत ही स्पष्ट रूप से बंटवारा किया गया है शक्तियों का। आप देख सकते हैं कि प्रारंभिक काल में करीब संतानवे विषय संघ सूची में डाले गए थे। सुरक्षा, अंतर्राष्ट्रीय संधि, युद्ध, विदेशी मामले, विदेशी ऋण, स्टॉक एक्सचेंज, बैंकिंग, वायु, जल, रेल परिवहन, अंतर्राज्यीय नदियाँ, जनगणना इत्यादि। ये सभी संघ के विषय हैं, अर्थात केंद्र के विषय हैं। अगर हम बात करते हैं स्टेट के लिस्ट की तो राज्य की सूची जो कि अभी करीब इकसठ है रिसेंट, प्रारंभिक काल में यह छियासठ थी, जो कि पाँच इसमें से निकालकर समवर्ती सूची में डाला गया है। पुलिस, जेल, लोक स्वास्थ्य, जिला अस्पताल, पंचायती राज, भू राजस्व, कृषि इत्यादि ये राज्य के विषय हैं जिस पर कानून बनाने का अधिकार राज्य को मिला हुआ है। कुछ ऐसे भी विषय हैं जिस पर राज्य और केंद्र मिलकर कानून बना सकते हैं और अगर उनके बीच कोई भी डिस्प्यूट या कोई भी विवाद हुआ तो उस विवाद में केंद्र के द्वारा बना हुआ कानून ही मान्य होगा। समवर्ती सूची यानी कि CONCURRENT LIST वो लिस्ट है जिसमें कि केंद्र और राज्य दोनों का साझा सहयोग रहता है। बावन विषय इसमें दिए गए हैं रिसेंट टाइम में और सैंतालीस विषय थे, जैसा कि मैंने कहा कि राज्य सूची से पाँच विषय निकालकर समवर्ती सूची में डाल दिए गए। ये बयालीसवें संविधान संशोधन में हुआ था, इसकी व्याख्या मैं अगले वीडियो में करूँगा, आप भी जाकर के चेक कर सकते हैं। समवर्ती सूची में विषय है शिक्षा, मजदूर संगठन, जनसंख्या नियंत्रण, राष्ट्रीय जलमार्ग, जंगल, दीवानी और फौजदारी मुकदमे इत्यादि। इसमें अन्य विषय भी हैं। ऐसे कई विषय हैं जो कि कई बार इन तीनों सूचियों में भी उपलब्ध नहीं होते हैं। तो संघ, राज्य एवं समवर्ती सूची में जो विषय नहीं है उन विषयों पर कानून बने का, बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ संसद को है। और इसे हम क्या कहते हैं? अवशिष्ट विधायी शक्ति। अवशिष्ट विधायी शक्ति के द्वारा संसद कानून बना सकता है जो कि सूचियों में नहीं दिया हुआ है। अब Indian constitution is not federal, ये एक स्टेटमेंट आप कई बार पढ़ते होंगे कि भारतीय संविधान की अवधारणा फेडरल नहीं है। State of West Bengal versus Union of India 1962 judgment है आदरणीय सुप्रीम कोर्ट का। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भारतीय संवैधानिक व्यवस्था या भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन फेडरल नहीं है, जो कि अपने आप में विवादास्पद है। इस पर चर्चाएँ चल रही हैं। हमारा कानून, हमारा संविधान, इसमें नित सं-, नए संशोधन होते रहते हैं। सन उन्नीस सौ चौरानवे के दशक में, नब्बे के दशक में नौ जज की एक बेंच थी जिसमें कि S R Bommai versus Union of India एक हियरिंग हुई थी, जिसमें कि हमारे आदरणीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि federalism a part of constitution. तो मैं आपको बता दूँ, हमारा सुप्रीम कोर्ट ये भी कहता है कि भारतीय संविधान फेडरल नहीं है उन्नीस सौ बासठ में, और ये आगे जाकर यह भी कहता है कि भारतीय संविधान फेडरल है। तो ये आवश्यक है समझ पाना कि भारतीय संविधान की अवधारणा कैसी है। इसमें बहुत से सुधार की आवश्यकता है, जैसे कि गवर्नर का जो रोल है हमारे, उनका रोल डिफाइन करना बहुत आवश्यक है ताकि वो राज्यों और केंद्र के बीच में एक ब्रिज का काम कर सकें। जीएसटी किस तरह से शेयर किए जाए, जो भी राज्य और केंद्र है उनके बीच में किस तरह से जीएसटी का शेयर हो। क्रॉस कल्चरल बैरियर, जैसे कि मान लीजिए आप वेस्ट बंगाल में हैं, वहां की संस्कृति और केंद्र की संस्कृति वो जरूरी नहीं कि सेम हो। अगर आप गुजरात में हैं और आप केंद्र में दिल्ली में बैठे हैं तो जरूरी नहीं है कि गुजरात और दिल्ली की संस्कृति सेम हो। अगर आप महाराष्ट्र में हैं और आप दिल्ली से हर चीजों को अपने ही ढंग से व्यवस्थित करना चाहें तो ये क्रॉस कल्चरल बैरियर आ सकता है और इसे एक ब्रिज करने के लिए हमें एक संवैधानिक ढांचे की आवश्यकता होती है। तो आशा है कि आप सभी कोशिश करेंगे समझने की कि भारत के संविधान में केंद्र और राज्य के बीच में शक्तियों का विभाजन किस प्रकार से हुआ है। मैं जल्दी जल्दी इस वीडियो को खत्म करना चाहूंगा। देखिए, मैंने आपसे कहा कि लोक स्वास्थ्य एवं जिला अस्पताल ये किसकी?